अगर आपके घर में कोई सब्ज़ी ना हो और कुछ बढ़िया सा स्टार्टर बनाना हो और साथ ही में बहुत ही टेस्टी सी सब्ज़ी भी बनानी हो तो ये वाली रेसिपी आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। मतलब ये ऐसी रेसिपी है जिसे आप चाय के साथ भी सर्व कर सकते हैं और अगर बच जाए तो इसकी आप सब्ज़ी भी बना सकते हैं। तो है ना काफ़ी इंटरेस्टिंग। तो इसे बनाने के लिए यहाँ पे मैंने लिया है सबसे पहले chana dal, जिसे मैंने बिल्कुल अच्छे से धो लिया है। धोने के बाद इसे हम तीन से चार घंटे ऐसे ही पानी में भीगने देते हैं, जिससे कि ये अच्छे से फूल जाएगी। तीन से चार घंटे में ही दाल जो है बहुत अच्छे से भीग जाती है। ये देखिए तोड़ के मैं आपको दिखा रही हूँ, बहुत ही अच्छे से टूट जा रही है, मतलब काफ़ी सॉफ्ट हो गई है। तो बस हमें इतना ही भिगोना है जिससे कि आसानी से टूट जाए और ग्राइंड करते समय परेशानी ना हो। और चलिए अब इसे हमें ग्राइंड करना है, तो ग्राइंड करने से पहले इसे हम एक बार छान लेते हैं, क्योंकि हमें यहाँ पे पानी बिल्कुल भी नहीं चाहिए। तो सभी दाल को छानने के बाद अब इसे हम डालते हैं ग्राइंडर में। ये रेसिपी बंगाल की फेमस रेसिपी है, अगर आप भी इसका नाम जानते हैं तो जल्दी से कॉमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो सभी दाल को जार में डालने के बाद अब इसमें हम डालते हैं थोड़ा सा अदरक और साथ में यहाँ पे जितना तीखा खाना हो उस हिसाब से हरी मिर्च डाल देते हैं। पानी यहाँ पे हम बिल्कुल थोड़ा ही सा डालेंगे, दो से तीन टेबलस्पून, ताकि ग्राइंड करते समय परेशानी ना हो। और इसे अब हम ग्राइंड कर लेते हैं। बीच-बीच में आप ढक्कन को खोलते हुए इसे चम्मच से चलाते हुए ग्राइंड कीजिए, ताकि जो दाल है इवनली अच्छे से ग्राइंड हो जाए। और बस एक से दो मिनट में ही दाल अच्छे से ग्राइंड हो जाती है। देखिए बिल्कुल इस तरीके से दरदरी होनी चाहिए, बहुत महीन पेस्ट नहीं बनाना है, नहीं तो टेक्सचर अच्छा नहीं आएगा। और चलिए अब इसे हमें कुक करना है, तो लेते हैं पैन और इसमें हम डालते हैं दो से तीन टेबल स्पून तेल। तेल यहाँ पे जैसे ही गर्म होगा इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा जीरा, साथ ही में हम थोड़ी सी सौंफ भी डाल देते हैं और इसे हम कुछ सेकंड के लिए सौटे करेंगे जब तक कि जीरा जो है हल्के ब्राउन कलर का ना हो जाए। और जैसे ही जीरा थोड़े से ब्राउन कलर का हो जाएगा इसमें हम हींग डालेंगे और साथ ही में हम यहाँ पे ग्राइंड की हुई दाल भी डाल देते हैं। तो सभी दाल को पैन में ट्रांसफ़र करने के बाद अब हम थोड़ा सा पानी जार में डाल देते हैं और इसे भी हम पैन में डाल देंगे, क्योंकि हमें कुक करना है और दाल थोड़ी सी गाढ़ी है, इसलिए मैंने यहाँ पे थोड़ा सा पानी ऐड किया है। अब इसे हमें कंटिन्यूस चलाते हुए कुक करना है जब तक कि दाल जो है अच्छे से सिक ना जाए और पैन को ना छोड़ दे। तो यहाँ पे आपको चलाना बिल्कुल भी बंद नहीं करना है, नहीं तो दाल जो है पैन के तले में चिपक जाएगी। और फ्लेम को यहाँ पे मैंने मीडियम लो ही रखा है, बहुत ज़्यादा हाई फ्लेम पर रखकर भी नहीं कुक करेंगे। बहुत ही सिंपल और इजी सी रेसिपी है। जब मैंने पहली बार ट्राई किया था तो मेरे यहाँ तो सभी को बहुत पसंद आई। और अगर आपको भी ये रेसिपी अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक और कमेंट ज़रूर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। जैसे जैसे दाल को आप कुक करते जाएंगे वैसे वैसे काफ़ी पानी अब्जॉर्व कर लेगी और थिक होती जाएगी। तो यहाँ पे इसे कुक करने में ज़्यादा टाइम भी नहीं लगता है, सिर्फ तीन से चार मिनट में ही बहुत ही आसानी से ये दाल सिक जाती है। तो बस हल्का सा सेकने के बाद यहाँ पे हम थोड़े से मसाले डालेंगे। थोड़ी सी लाल मिर्च पाउडर डाल रहे हैं, कलर के लिए थोड़ा सा हल्दी पाउडर डाल रहे हैं, आधा चम्मच के लगभग गरम मसाला डालेंगे, टेस्ट के हिसाब से नमक डाल देते हैं और थोड़ी सी धनिया पत्ती डाल रही हूँ। और अब हमें सभी मसालों को बिल्कुल अच्छे से मिक्स करते हुए इसे कुक करना है।
यहाँ पे धनिया पत्ती डालना ज़रूरी नहीं है, ये बिल्कुल ऑप्शनल है, आप चाहें तो इसे स्किप कर सकते हैं। कुकिंग करते समय आपको बिल्कुल भी जल्दबाजी नहीं करनी है। अगर दाल कच्ची रही, अच्छे से कुक नहीं हुई, बहुत ज़्यादा पानी रहा तो ये सेट नहीं होगी, इसलिए हमें यहाँ पे बिल्कुल परफेक्टली इसे कुक करना है ताकि जो इसका नाश्ता है ना बिल्कुल परफेक्ट बने। बहुत ज़्यादा पानी अगर आपने दाल में ऐड कर दिया तो इसे कुकिंग में बहुत टाइम लगता है, इसलिए आपने देखा मैंने कुक करते समय या ग्राइंड करते समय बहुत ज़्यादा पानी नहीं ऐड किया है। और कुक करते हुए आप देख रहे हैं जो मिक्सचर है बिल्कुल आटे की तरह हो गया है, पैन को आसानी से छोड़ दे रहा है और कितना थिक हो गया है। तो बिल्कुल इसी तरीके से सॉफ्ट और स्मूथ आटे की तरह ये मिक्सचर होना चाहिए। तो अब हमें यहाँ पे और कुक नहीं करना है, फ्लेम को बंद करते हैं और अब इसे हमें सेट करना है। तो लेते हैं एक बेकिंग ट्रे और इसे हम ऑयल से ग्रीस कर लेते हैं। ग्रीस करने के बाद तुरंत ही हमें बने हुए मिक्सचर को स्प्रेड करना है। ज़्यादा देर पैन में छोड़ दिया तो ये मिक्सचर सेट हो जाएगा और फिर स्प्रेड करना मुश्किल होगा। तो गरम-गरम ही मिक्सचर हम इस तरीके से बेकिंग ट्रे में बिल्कुल इवनली स्प्रेड करेंगे। मैं अक्सर बेकिंग करती रहती हूँ, इसलिए मेरे पास इस तरीके का बेकिंग ट्रे है, लेकिन अगर आपके पास इस तरीके का बेकिंग ट्रे नहीं है तो घर में कोई भी थाली को ऑयल से ग्रीस करके इस मिक्सचर को स्प्रेड कर सकते हैं। तो स्पैचुला से प्रेस करते हुए बिल्कुल इवनली ये देखिए मैंने बेकिंग ट्रे में मिक्सचर को बहुत अच्छे से स्प्रेड कर लिया है और अभी ये मिक्सचर बहुत गर्म है तो इसे हम लगभग आधे घंटे के लिए रख देते हैं जब तक कि ये अच्छे से ठंडा ना हो जाए।
अगर आप मुझसे कुकिंग सीखना चाहते हैं तो मेरे बहुत सारे कोर्सेज हैं, इसके लिए आप मेरे ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं, जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है।
15 से 20 मिनट में ये मिक्सचर बहुत ही आसानी से सेट हो जाता है। ये देखिए बिल्कुल अच्छे से ठंडा हो गया है, फर्म हो गया है। तो अब इसकी हम कटिंग कर सकते हैं। तो सबसे पहले तो मैं इस तरीके से इसे लंबाई में कट कर रही हूँ, थोड़े थोड़े डिस्टेंस में इस तरीके से कट करेंगे। अब यहाँ पे शेप आप चाहें जो भी दे सकते हैं। मुझे यहाँ पे बर्फ़ी शेप देना है तो इस तरीके से मैं कट कर रही हूँ। आप इसे स्क्वायर या रेक्टेंगुलर शेप किसी में भी कट कर सकते हैं, लेकिन ये वाला जो नाश्ता है बर्फ़ी के शेप में देखने में बड़ा ही अच्छा लगता है। और इस तरीके से कटिंग करने के बाद ये देखिए मैं सभी को निकाल रही हूँ, बहुत ही परफेक्टली निकल रहा है, टूट भी नहीं रहा है क्योंकि ये बहुत अच्छे से सेट हो गया है। अगर आपने मिक्सचर को अच्छे से कुक किया है, अच्छे से सेट किया है तो ये बिल्कुल भी टूटेगा नहीं, बहुत ही परफेक्टली निकलेगा। हर एक शेप आप देख रहे हैं ना कितना बढ़िया लग रहा है देखने में। और इस नाश्ते को बनाने की खास बात ये भी है कि इसे आप ज़्यादा क्वांटिटी में एक बार में बना लीजिए और स्टोर करके भी रख सकते हैं। स्टोर कैसे करना है चलिए मैं आपको दिखाती हूँ। तो यहाँ पे मैंने एयर टाइट कंटेनर लिया है। सभी कटे हुए पीसेस को हम इस तरीके से कंटेनर में अरेंज करेंगे और फिर इसे हम डीप फ्रीजर में रख कर लगभग 2 से 3 महीने तक रख सकते हैं। जब मेहमान आ जाए या फिर फटाफट से कोई सब्जी बनानी हो तो इसे फ्रीजर से बाहर निकालिए, फ्राई कीजिए और सर्व कर दीजिए। अब चलिए इसे हम फ्राई कर लेते हैं। तो यहाँ पर हम एक एक करके सभी को गर्म तेल में डालेंगे। तो एक बार में लगभग मैंने 7 से 8 पीसेस ही डाले हैं और इसे हमें उलट पलट के फ्राई करना है। वैसे इस नाश्ते को बंगाल में Dhoka बोलते हैं और जब हम इसकी सब्जी बना लेते हैं तो इसे बोलते हैं dhokar dalna. ये बंगाल की बहुत ही फेमस डिश है जो कि हर घर में बनती है। और इस तरीके से ये देखिए मैंने सभी को फ्राई कर लिया है और बहुत ही बढ़िया से ये हमारा Dhoka बन के रेडी हो गया है।
कितना बढ़िया हल्के ब्राउन कलर का हो गया है, खाने में इसका टेस्ट काफ़ी लाजवाब है और चाय या कॉफ़ी के साथ इसे गर्मा गर्म खाने का मज़ा ही अलग है। ये देखिए मैंने कुछ Dhoka को एयर फ्राई किया था, ये भी बहुत ही अमेजिंग बना है। यानी कि अगर आप इसे बगैर ऑयल के भी बनाना चाहते हैं तो बहुत ही आसानी से बना सकते हैं एयर फ्राई करके। उतने ही लाजवाब बने हैं, देखने में भी बड़ा ही अच्छा लग रहा है। तो इस तरीके से आप इसे स्टार्टर में भी सर्व कर सकते हैं और अगर ये ज़्यादा क्वान्टिटी में आपने बना लिया है, बच गया है, तो इसकी सब्ज़ी कैसे बनाए ये भी देखते हैं। तो सब्ज़ी बहुत ही सिंपल है बनाना। इसके लिए यहाँ पर मैंने प्याज और टमाटर को जो है रफली चॉप कर लिया है और बस इसे हम ग्राइंड कर लेते हैं। प्याज टमाटर को ग्राइंडर में डालने के बाद इसमें हम थोड़ा सा अदरक डालेंगे और साथ ही में इसमें हम थोड़ा सा लहसुन डालते हैं और हरी मिर्च डाल देते हैं। और फिर ग्राइंड करते समय में यहाँ पे पानी वगैरह कुछ भी ऐड नहीं करना है, सिंपली इसी तरीके से ग्राइंड करके पेस्ट बनाएंगे। थोड़ा सा ग्राइंड करने के बाद इसमें हम कलर के लिए कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डाल रहे हैं और एक बार फिर से ग्राइंड कर लेते हैं। तो यहाँ पे देखिए कितना बढ़िया सा कलर आया है, पेस्ट भी अच्छे से बन गया है। और चलिए अब इसे में भुनना है तो पैन में डालते हैं हम सरसों का तेल। तो यहाँ पे लगभग मैंने तीन टेबल स्पून सरसों का तेल लिया है जो कि अच्छे से गर्म हो गया है और इसमें हम डालेंगे फिर जीरा। और जैसे ही जीरा थोड़े से ब्राउन कलर का होगा इसमें हम खड़े मसाले डालेंगे, लौंग, इलायची और दालचीनी, और इसे हम तेल के साथ थोड़ा सा भून लेंगे। भुनने से बहुत ही अच्छा सा फ्लेवर आता है। कुछ सेकेंड ही हमें भुनना है। और अब इसमें हम खड़ी लाल मिर्च भी डाल देते हैं और सभी खड़े मसालों को हल्का सा भुनने के बाद अब इसमें हम डालते हैं प्याज टमाटर का पेस्ट। और पेस्ट डालने के बाद इसे हमें तीन से चार मिनट तक भुनना है, जब तक कि मसालों में से तेल बिल्कुल अलग ना हो जाए। यहाँ पर हम इसे मीडियम लो फ्लेम पर रखकर ही भुनेंगे और कंटिन्यूस चलाने की ज़रूरत नहीं है, बीच बीच में चलाते हुए आप इसे भुन सकते हैं। तो तीन से चार मिनट लगता है मसालों को भुनते हुए। और ये देखिए जो मसाले ना ऑलमोस्ट भून चुका है, बस थोड़ी सी इसकी हमें और भुनाई करनी है। तो उससे पहले इसमें हम सभी मसाले डाल देते हैं। तो कलर के लिए यहाँ पे थोड़ा सा हल्दी पाउडर डाल रहे हैं, साथ में यहाँ पे धनिया पाउडर डालते हैं और टेस्ट के हिसाब से यहाँ पे नमक डालेंगे। और इन मसालों को अब हमें बिल्कुल अच्छे से मिक्स करते हुए दो से तीन मिनट के लिए और भून लेना है। तो देखिए मसालों में से तेल बिल्कुल अलग हो गया है और बहुत ही अच्छे से भुन गए हैं। तो इसी समय इसमें हम डालते हैं पानी। तो यहाँ पे मैंने सेम जार में ही पानी लिया जिसमें मैंने प्याज टमाटर का पेस्ट बनाया था और पानी डालकर इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। जैसे ही ग्रेवी में बॉयल आएगा वैसे ही इसमें हम डालते हैं फ्राई किए हुए Dhokar और इसे हम बिल्कुल जेंटली मिक्स करेंगे। बहुत ही बढ़िया ये सब्ज़ी बन के रेडी हुई है। इसके लिए ना ही कुछ चॉपिंग करनी है और ना ही बाज़ार से कोई सब्ज़ी लाने की ज़रूरत है। सिर्फ प्याज टमाटर का पेस्ट बनाइए और chana dal से ये Dhoka बना के गर्मा गर्म सर्व कर सकते हैं। बस मिक्स करने के बाद दो मिनट के लिए इसे ढक देते हैं और ढकने के बाद ये देखिए हमारी सब्ज़ी जो है बन के रेडी हो गई है। और अब इसमें हम लास्ट में डालते हैं हरी मिर्च, जिसे मैंने इस तरीके से पतला लंबा कट किया है। थोड़ी सी धनिया पत्ती डाल देते हैं और लास्ट में थोड़ा सा गरम मसाला ऐड कर देते हैं और सभी चीज़ों को बिल्कुल जेंटली मिक्स करेंगे। और आप देख रहे हैं कितनी परफेक्ट ये सब्ज़ी लग रही है, खाने में बहुत ही मज़ेदार होती है। और एक बार इसे आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। लंच और डिनर में इसे आप रोटी पराठा या चावल के साथ सर्व कर सकते हैं, बहुत ही अमेजिंग बनती है। मुझे यकीन है आपको ये रेसिपी ज़रूर पसंद आई होगी। तो जल्दी से वीडियो को लाइक कीजिए और कमेंट में अच्छी बनी है ज़रूर लिखिए और ऐसी ईजी और इंटरेस्टिंग रेसिपीज़ देखने के लिए चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। हम्म, अच्छी बनी है।
और इससे पहले मैंने बहुत ही इजी वे में एक नए तरीके से प्याज का पकौड़ा बनाया था, तो इसकी रेसिपी को आप यहाँ पे क्लिक करके ज़रूर देखिए।